तो बात करेंगे हम लोग ये September मंथ का फर्स्ट और सेकंड पार्ट, पहला और दूसरा वीक मैंने कवर कर दिया है। ये ऐसे Current Affairs हैं जिनको पढ़ना ही है आपको, और कोई भी अननेसेसरी एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं दी हैं मैंने, कोई एक्स्ट्रा बर्डन नहीं है। काम की चीज़ें जो आती हैं बेसिक्स हमेशा UPSC पूछता है, हमें पता है, उसी के आसपास ये चीज़ें आपको मिलेंगी। इसी चैनल पे आपको अगस्त मंथ के भी Current Affairs मिल जाएंगे, मतलब ये सीरीज़ चली आ रही है, ठीक है। तो शुरू करते हैं बिना कोई देरी के। अब जो है पहले क्या होता था कि फ्लोरा फोना को हम लोग मान लेते थे कि बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन में कि जैव विविधता को कंजर्व करना है, इस पूरी अर्थ पे जो फॉरेस्ट इनको कंजर्व करना है, जीव जंतुओं को कंजर्व करना है, लेकिन हम फंगस को कभी रोल नहीं दे रहे थे। तो अब ये बोला गया है कि अब United Nations biodiversity has urged people globally to use the word fungi whenever they say flora fauna. It means that कि भाई फंगाई का भी, फंगस का भी अपना एक इंपॉर्टेंस है, इसको भी हमें ध्यान देना है। एक्चुअल मैं आपको समझाता हूँ होता क्या है, जैसे कोई फूड चेन होती है अपनी, तो मान लीजिए घास है, घास को जो है डियर ने खा लिया, डियर को लॉयन ने खा लिया, ये तो हमें ध्यान दे रहा है, हम, हम फ्लोरा फोना पे दोनों पे ध्यान दे रहे हैं, जीव जंतुओं पे ध्यान दे रहे हैं कि डियर का भी ध्यान रखना है, डियर खत्म हो जाएगी तो लॉयन खतरे में आ जाएगा या टाइगर खतरे में आ जाएगा। लेकिन इस बात का हम ध्यान नहीं दे रहे हैं कि जब इनकी डेथ डिके होती है, अंत में मिट्टी में जब मिलते हैं, डिकम्पोज होते हैं, अपघटन होता है इनका, तो अपघटन करने वाली सेना में एक होते हैं सेफ्रोट्रॉफ्स। सेफ्रोट्रॉफ्स में जो मृतपोषी होते हैं, जो मृत पे अपना पोषण करते हैं, उसमें फंगस वगैरह रहते हैं, बैक्टीरिया रहते हैं, तो उनका ध्यान कौन रखेगा, उनकी ग्रोथ पे भी बात आ रही है। तो इन द सेंस कि फंगस को भी यहाँ पर ध्यान रखने की बात कही गई है। और आफ्टर ऑल फंगस पे ही कई बार अलग-अलग प्रकार के फंगस हैं, उसके आधार पर ही एल्गी लग के लाइकन्स का रूप ले लेती हैं, तो उसको भी अपने को ध्यान रखना है। तो अब कल को कोई बोले कि बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन में सिर्फ फ्लोरा फोना आता है क्या, तो नहीं सर, फोना के साथ फंगा भी आता है। फंगाई अपने को पता होता है कि ये प्लांट के भी प्रकार इसमें आ सकते हैं, या एनिमेलिया का भी एक पैटर्न देखने को मिलेगा, प्रोटिस्टा भी है, ये अलग-अलग किंगडम्स ऑफ बायोलॉजी में आते हैं, छः किंगडम्स में आते हैं। बेसिक ये, आ, नौवीं दसवीं के विज्ञान में आपने कई बार इस तरह की चीज़ें देखी भी होंगी। उसके बाद में, आ, डिस्ट्रीब्यूशन में ये लाइन भी आप लोग चाहें तो पढ़ सकते हैं कि जो है, आ, रिप्रोडक्शन का उनका तरीका जो, उसके बाद में डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है, तो ये हर जगह आपको देखने को मिल सकता है कि ये टेरेस्ट्रियल पे भी देखने को मिल सकता है, एक्वेटिक इकोसिस्टम में मिल सकता है, फ्रेश वाटर मराइन मतलब जो मरीन इकोसिस्टम्स है उनमें भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। टेम्परेट, ट्रॉपिकल, आर्कटिक, अंटार्कटिक, ठंडे गर्म सब जगह इनकी अवेलेबिलिटी देखने को मिल सकती है। पचास परसेंट डिस्काउंट तो आपने Unacademy पे सुना था, कोड भी आपको पता है मेरा S G Y T one zero. अच्छी बात है, लेकिन एक इंटरेस्टिंग चीज़ और है कि ये जो नया ऑफर है पचास परसेंट के साथ अब आप बारह बारह महीने तक का भी एडिशनल बेनिफिट ले सकते हैं। मतलब अब तक क्या होता था, या तो ये ऑफर था, ये ऑफर रहता था आप लोगों के लिए, अब दोनों एक साथ हैं, तो ये तीस September तक इसका आप बेनिफिट ले सकते हैं सर, जहाँ पर आपको हर सब्सक्रिप्शन में एडिशन बेनिफिट तो मिल ही रहा है और पचास परसेंट साथ में डिस्काउंट मिल रहा है। मतलब ये साल का सबसे बड़ा ऑफर है, मान के चलिएगा आप। साथ में नौ महीने का जो ias बैच जो लॉन्च हुआ है उसका भी आप डायरेक्ट फ़ायदा ले सकते हैं, या इंडिविजुअल एजुकेटर्स के भी कोर्सेज से भी अपनी पूरी तैयारी कर सकते हैं आप, कि आपको geography पढ़ना है, आपको इकोनॉमी पढ़ना है, तो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो आप नीचे लिंक है, कोड मेरा यूज़ करना है S G Y T one zero, और आप सब्सक्रिप्शन में डिस्काउंट्स ले सकते हैं। Now coming to the next part, fungi की जो इंपॉर्टेंस की बात कर रहे थे, तो अभी मैं आपको वही समझा रहा था कि भाई किसी चीज़ को ब्रेक डाउन करना है, डिकम्पोजिशन करना है, तो हमारी फूड चेन को कंटिन्यू बनाए रखने में इनका बहुत बड़ा रोल है, मिट्टी को उपजाऊ बनाने में इनका बहुत बड़ा रोल है, ठीक है, ध्यान रखना। आगे आते हैं कि छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट ने जो है एक टाइगर रिजर्व के स्टेटस को लेकर बात करी है। जी हाँ, तो अब वो डिमांड थी कि भाई भोरामदेव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को टाइगर रिजर्व बनाया जाए, इसी कुछ चर्चा में था ये, बट एटलीस्ट भोरामदेव जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है कहाँ है ये अपने को पता रहे, ठीक है। तो ये आपका छत्तीसगढ़ में याद रखना है। नज़दीक का क्षेत्र कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश का रहेगा। यहाँ पर फैन और संकरी नाम की नदी से शुरू होती है, फैन और संकरी, फैन नदी छत्तीसगढ़ की एटलीस्ट याद रखें आप लोग, ठीक है। यहाँ आप लोगों के एमपी का यदि आइडिया होगा तो इन रीजन में हम लोग क्या पढ़ते हैं, सतपुड़ा रीजन पढ़ते हैं, सतपुड़ा रेंज पढ़ते हैं, उसका मैकाल रेंज आता है, अमरकंटक वाला रीजन है, तो वहीं पर ये भोरामदेव को भी आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, काम की चीज़ है। लीफ ब्लाइट क्या होता है भाई, लीफ ब्लाइट जो है कल को कोई पूछ ले तो अपने को ध्यान रहे कि ये एक प्लांट डिसीज़ है, ठीक है, याद रखना है, प्लांट डिसीज़ रहेगा तो याद रखिएगा ये स्पेशली अलग-अलग प्लांट्स वगैरह में तो बीमारी से संबंधित है, ये मेन चीज़ ये है जो काम की अपने को याद रखना है। अलग-अलग फंगाई बैक्टीरिया के कारण भी ये हो सकता है, ठीक है, तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा, भूलना नहीं है, फंगाई बैक्टीरिया के कारण हो रहा है, ट्री श्रब्स और ये इनमें देखने को मिल सकती है इस तरह की बीमारी। तो कल को बोले लीफ ब्लाइट क्या होता है, लाइट नहीं जल रहा है उसमें, लाइट नहीं मतलब बीमारियां हो रही, ये ध्यान रखें। चितालास रिवर जो है ranching to help balance aquatic ecosystem raise farmer minister, काफ़ी एक फ़िश को लेकर एक न्यूज़ आई थी। तो चिताला फ़िश को अपने को याद रखना है कि ये जो है मतलब है क्या, चिताला शब्द भी याद रह जाए तो भी अपना काम हो जाएगा। तो चितला जो है वो एक फ़िश का एक वो है, ठीक है। दूसरी चीज़ मतलब बर्ड बटरफ्लाई मत बनाना, ये कहना चाह रहा हूँ। कई बार ऐसा एग्जाम में आ जाता है, जैसे देवलाली आ चुका है एग्जाम में, देवलाली मिनो ये भी एक फ़िश है, वैसे चितला फ़िश को भी आप लोग याद रखना। ज़्यादातर ये सदर्न एशिया के रीजन में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट वाले पार्ट में जो पाकिस्तान वगैरह के रीजन है, अपने नॉर्थ ईस्ट रीजन में, नेपाल बांग्लादेश काफ़ी बड़े क्षेत्र में पाई जाती है। नदियों के क्षेत्र में फ्रेश वाटर इकोसिस्टम्स में आपको देखने को मिलेगी, इंडस गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर में देखने को मिल जाएगी। नियर थ्रेटन खतरे की हो रही है। विजयवाड़ा में ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेशन मिला है विद प्लेटिनम रेटिंग, ये अच्छी बात है। लेकिन मेन चीज़ थी इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल, इसमें न्यूज़ में था। तो ये जो मैं आपको बता रहा था ग्रीन रेलवे स्टेशन के द्वारा ही सर्टिफिकेशन किसके द्वारा, तो ये इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल, ये पूछा जा सकता है। तो ये क्या है, तो ये कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के पार्ट में आता है, उसका हिस्सा है। ये 2001 में बना था, ये कभी-कभी एग्जाम में आ सकते हैं। ये क्या है, तो एक सर्टिफिकेशन बॉडी है। ये स्पेशली, अ, ग्रीन बिल्डिंग कांग्रेस को भी एक तरह से ऑर्गेनाइज कराती है, ये चीज़ें याद रखना। और ये इन्वायरमेंटल कैटेगरीज में आपको रेटिंग्स वगैरह देने का काम कर रही। तो जैसे सस्टेनेबल स्टेशन फैसिलिटी वहाँ की क्या है, हाइजीन क्या है, वाटर एफिशिएंसी क्या है, हेल्थ क्या है, एनर्जी एफिशिएंसी क्या है, स्मार्ट एंड ग्रीन इनिशिएटिव, ये उससे रिलेटेड जो है चीज़ें पूछी जा रही हैं, ठीक है। हेडक्वार्टर इसका हैदराबाद है। बेसिक ओवरव्यू रखो, ज़्यादा लोड मत लो, ध्यान रखना है इसका। ecocide पूछ सकते हैं, क्या होता है ये ecocide. तो कई बार ये शब्द जो है, जो मतलब हालांकि बाहर से ये न्यूज़ में था, लेकिन क्राइम्स ऑफ ecocide के नाम पे काफ़ी चर्चा में रहा। तो ecocide का मतलब ये है कि किसी भी जगह पर यदि बड़े स्तर पर, एक बड़े लेवल पे एक environment या इकोसिस्टम का एक बड़ा, अ, लॉस हो जाए, ठीक है, एक्सटेंसिव डैमेज हो जाए, डिस्ट्रक्शन ऑफ इकोसिस्टम, विनाश हो जाए, वो मानवकारी और इनके कारण भी हो सकता है। तो आप ये कह सकते हो कि ऐसे, अ, जहाँ पर काफ़ी पीसफुल स्थिति रहती है, स्टेबल कंडीशन है, वो जब गड़बड़ हो जाए, वो डिस्टर्ब हो जाए, वो डिमिनिश हो जाए, तो ecocide मतलब इकोसिस्टम का डिस्ट्रक्शन इनडायरेक्टली, एटलीस्ट आप इतना तो ध्यान रहें। जैसे मान लो पोर्ट का एक्सपेंशन कर रहे हैं आप, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, इलीगल माइनिंग चल रही है, पॉल्यूशन कर रहे हैं आप नदियों में, तो वो ओवरऑल इकोसिस्टम को डिस्टर्ब करेगा, तो उससे संबंधित है ecocide, ठीक है, याद रखना। white sambar देखिए सर कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। अब ये थोड़ा सा सांबर डियर के बारे में भी पढ़ लो, तो सांबर डियर कई बार आपसे पूछ सकता है वो, तो रात में अक्सर थोड़े ज़्यादा ही एक्टिव देखने को मिलते हैं, या जो थोड़ा सा अंधेरा का जो टाइम रहता है। ड्राई डेसिडियस रेन फॉरेस्ट, ये मिक्स्ड फॉरेस्ट इनका हैबिटेट है, ठीक है। ओवरऑल काफ़ी भारत के सदर्न कोस्टल रीजन्स में आपको देखने को, पेनिनसुलर रीजन में आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ जो है, अ, वल्नरेबल कैटेगरी है, ये एग्जाम के लिए काम का है, ये चीज़ थोड़ी सी याद रखना। तो कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है मुझे कौन बताएगा, कमेंट में ज़रूर बताएं आप, ठीक है। वाइट कलर का देख लिया इन्होंने, अब क्या बताओगे आप कमेंट में, बताओ। Located in Karnataka, Bannerghatta national park के नज़दीक है, ध्यान रखना। हमें पता था कि आप जो हैं बता देंगे, नहीं लेकिन आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए, मतलब उसके पहले आ जाता है कि कहाँ है। थोड़ा केरला वेरला में मत चले जाना। अब वहाँ कावेरी है, अर्कावती है, शिमशा नाम की नदियाँ भी हैं इसके नज़दीक। Biligiri Rangaswamy temple tiger reserve भी वहीं देखने को मिलेगा। Mahadev hill wild life sanctuary भी आपको उसके नज़दीक देखने को मिलेगी। तो ये इतना पैराग्राफ काम का है, ये PDF आपको मिल जाएगी Unacademy की कम्युनिटी पे, मेरी प्रोफाइल में जाना, वहाँ कम्युनिटी सेक्शन है, वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है।
Sanchi becomes India's first solar city. Sanchi जो है पहला सोलर सिटी में, अब ये तो हालांकि अब मैं आपको बता रहा हूँ, ये पहले से पता लग ही गया होगा, लेकिन अब पढ़ लेना इसको एक बार, रिवीजन हो गया एक तरह से आपके लिए। और अच्छा भी थोड़ा लेट दूँ आपको Current Affairs तो आप अपने स्तर पर पढ़ लेते हो, फिर कम से कम रिवाइज हो जाता तो फिर पक्का ही हो जाता होगा मेरे हिसाब से। खैर, तो sanchi टाउन जो है रायसेन के क्षेत्र में अपने को देखने को मिलता है पूरा जो है। हालांकि ये जो, अ, स्तूपाज हैं उनके लिए प्रसिद्ध जगह है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर नज़दीकी क्षेत्र में आपको देखने को मिलता है। तो हम ओवरऑल कार्बन डाइऑक्साइड को जो एमिशन को कम करने का बता रहे हैं, तो sanchi को थोड़ा सा आप पढ़ लीजिएगा, चर्चा में ये। फिर बात आ रही है सहारा स्पेस रॉक। अभी जो सहारा स्पेस रॉक है, मतलब मैं तो यही कहूँगा कि थोड़ा सा आपको बेसिक थोड़ा सा याद रहे कि सहारा डेजर्ट के रीजन में ये देखने को मिला है और ऐसा माना जाता है कि ये बहुत ही ज़्यादा पुराने समय का है, चार बिलियन मतलब समझ रहे हो पृथ्वी के निर्माण के टाइम पे चले गए आप, तो काफ़ी पुराना ये देखने को मिला है। तो ये ऐसी रिसर्च आती रहती है, तो कई बार जो है कहाँ मिला है या किन क्षेत्रों में मिला है, ओल्डेस्ट कहाँ है, तो एटलीस्ट सहारा डेजर्ट के आसपास आप लोग थोड़ा सा याद रख सकते हैं। या कभी-कभी स्टेट पीसीएस में आ जाता है कि अर्ग क्षेत्र क्या है, तो वो अर्ग से तो आपको पता ही है, सहारा डेजर्ट से आप ले ही लोगे थोड़ा बहुत, तो अर्ग, हमाडा, सेरिर नाम पढ़ते ही रहते हैं हम लोग। तो ये अर्ग आपको पता है, अर्ग मतलब ये अर्ग, अर्ग शेष, अर्ग वाला जो रीजन है, तो अर्ग का मतलब यहाँ पर ये सहारा डेजर्ट से संबंधित रेत वाले जो रीजन्स हैं, सैंडी एरिया जो होता है उसके बारे में है ये, ठीक है। उसके बाद में जो है भैया कोरापुट काला जीरा राइस जो है जीआई टैग मिल गया है। अब कोरापुट के लिए हमें कहाँ जाना पड़ेगा, उड़ीसा में जाना पड़ेगा, सीधी सी कहानी है। तो याद रहे कि कहाँ से संबंधित है ये। बड़ा एरोमेटिक वैरायटी है, खुशबू अच्छी आती है इसकी, बढ़िया सी जो है, अच्छे से याद रख लेना। Black colour, good aroma, taste, texture सब कुछ बढ़िया, ठीक है। तो काला जीरा शब्द को अच्छे से पढ़िएगा, कहाँ से संबंधित है, उड़ीसा, कोरापुट, जीआई टैग, देख लीजिएगा इस। इसके बाद में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अब काफ़ी मदद कर रहा है सर, जो उमईम लेक है उसको कंजर्व करने के लिए। अब ये उमईम लेक पूछा जा सकता है कि कहाँ है, तो कम से कम पता हो उमईम लेक के लिए हमें जाना पड़ेगा मेघालय। डायरेक्ट सवाल आ सकता है, मेघालय याद रखें, मेघालय, मेघालय, ठीक है जी हाँ। तो उमईम लेक, इसे हम बारापानी लेक भी कहते हैं, मेघालय में आपको है, खासी हिल्स के आसपास देखने को मिलेगा। सबसे बड़ा आर्टिफिशियल लेक है मेघालय में, एक तरह से आप कह सकते हो। यहाँ पे हाइडल पावर प्रोजेक्ट जो है वो भी शुरू किया गया था। और मतलब ये बेसिक चीज़ें हैं, लेकिन डायरेक्ट सवाल आ सकते हैं इसे लेक्स, तो पढ़ के रखिएगा। अब atlantification को लेकर जो है एक न्यूज़ में आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। जी हाँ, अब मैं आपसे ये कह रहा था कि atlantification के बारे में बात कर रहा था कि atlantification अभी जैसे न्यूज़ में तो था ये, लेकिन मैं चाहता हूँ एक बार आप सर्च कर लेना इंटरनेट पे। दो साल पहले मैंने पढ़ा दिया इसको और वो इतना अच्छे से पढ़ाया हुआ है कि एक बार आप ज़रा देखना इसको, मतलब समझ में आएगा। मैं चाहता हूँ इसको आप देखें, उसके बाद ये न्यूज़ जो है कि जो है बेसिक आर्कटिक और अटलांटिक के बीच में जो ट्रेंड चेंज हो रहा है उसको लेकर बात आई है। तो एक बार मैं चाहता हूँ कि आप लोग ज़रा ठीक से इसको पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ये सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। तो मैंने ये इसलिए आपको एक इन्फॉर्मेशन दी थी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे फिर हम अब इसमें जो है इन्होंने ये चीज़ बताई थी कि कई बार जो आर्कटिक का जो सी लॉस हो रहा है, मतलब ये जो आइस जो है वहाँ पे वो लॉस हो रहा है, तो अब पिघलता है अब ओशियन, अब ओशियन पिघलेगा, इट मीन्स दैट कि वहाँ का जो बर्फ़ पिघलेगा तो फिर सैलिनिटी पे फ़र्क पड़ेगा, सैलिनिटी पे फ़र्क पड़ेगा तो समुद्र की जो ओशन करंट्स है, मूवमेंट है, उस पर फ़र्क पड़ेगा, ओवरऑल ग्लोबल एनर्जी का जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब होगा। तो उसको लेकर जो है ये चर्चा में था। इसी बीच में ना यहाँ पे एक फ्राम स्ट्रेट भी न्यूज़ में रहा, तो फ्राम स्ट्रेट ज़रूर पढ़ लेना अभी आप फिलहाल। तो वर्ल्ड मैप में जब आप जाते हो तो ऊपर यूरोप के पास ग्रीनलैंड दिखाई देता है। अब वो जो ग्रीनलैंड में आप जाओगे तो ये ग्रीनलैंड और सबलबर्ड आइलैंड जो यूरोप का है उसके बीच में है फ्राम स्ट्रेट, ठीक है। तो दो तीन काम है अब आपके। सबलबर्ड जो है, सबलबर्ड मुझे बताना है कि नॉर्वे का है कि स्वीडन का है कि डेनमार्क का है कि फिनलैंड का है, ये क्वेश्चन है आपके लिए। चलो अब मैं ही बता देता हूँ, अब नॉर्वे तो आप बता ही दोगे हालांकि। तो ये यहाँ पे है सर फार्म स्ट्रेट, ये आर्कटिक ओशन की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। सो भूलना नहीं है, महत्वपूर्ण है अपने आप में ये। तो ये बेसिकली मैं आपसे कहूँ यदि तो atlantification को ज़रूर आप पढ़ लीजिएगा, ताकि हम लोगों का यहाँ भी समय बच जाए और आप भी अच्छे से समझ पाएँ, क्योंकि ये बहुत अच्छा से मैंने समझाया हुआ है। तो इसको एक बार पढ़ लेना और मतलब मेंस तक भी लिखने के लिए आ जाएगा तो आपको समझ में। तो ये atlantification by Sudarshan Gurjar search करिएगा तो मिल जाएगा आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन की बात थी सेकेंड वीक में। तो न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन में जो जी ट्वेंटी लीडर समिट हुआ था नौ दस सितंबर में, तो उसमें एक बहुत ही बेसिक कहानी, मतलब ये न्यूज़ में आने, न्यूज़ में तो आई है, एग्ज़ाम में आने लायक चीज़ है सर, मैं आपसे अभी भी कह रहा हूँ, तो इसको ज़रा ठीक से आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो जो हमारा ग्रीन डेवलपमेंट पैक्ट है, या एक तरह से हम कह सकते हैं जो हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हमने डिसाइड किए हैं, ठीक है, या आप कह सकते हो कि जो ओवरऑल ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस है, तो इसके आसपास काफ़ी चर्चा रही और इस समिट के तहत क्या-क्या चीज़ें निकली, तो ये सब हाईलाइट्स तो थे इसमें, लेकिन इसके बीच ये जो न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन की कहानी थी वो हमें पढ़ना है कि क्या है। मैं ये अभी ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस भी आपको पढ़ाऊँगा और बायोफ्यूल के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो बेसिक चीज़ अपने को ये याद रखनी है कि कल को एक तो ये पूछ ले कि डिक्लेरेशन से संबंधित किस सेंस में गया है या किस कैटेगरी में जा रहा है, तो एटलीस्ट क्लाइमेट चेंज से संबंधित याद रखना, या ओवरऑल इसको कहीं दूसरी डायरेक्शन में मत ले जाना। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आ, इस डिक्लेरेशन में कोई एक सिंगल चीज़ नहीं है, मल्टीपल चीज़ों के बारे में बात की गई थी। तो ओवरऑल जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के जो भी एक्शन प्लान्स हैं उसको किस तरह से हम लागू करेंगे वो एक बोला गया इसमें, ठीक है। बायोफ्यूल अलायंस के बारे में भी चर्चा की, एक डायरेक्ट सवाल भी आ सकता है। तो अब ये क्यों आएगा, तो इसमें दिक्कत यही है, दिक्कत मतलब अच्छी बात यह है कि ये इंडिया लेड की बात है, मतलब ये इंडिया द्वारा इनिशिएटिव सामने आया है, ठीक है। तो इसमें क्या है, टोटल उन्नीस देश हैं, बारह एन जी ओज़ वगैरह आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें इंडिया, ब्राज़ील और यूएस तो इसके फाउंडिंग मेंबर्स रहेंगे। डायरेक्ट सवाल आप लोग याद रखना। मेन उद्देश्य क्या है, मेन उद्देश्य यही है कि ओवरऑल हम लोग जो बायोफ्यूल्स हैं उसका इस्तेमाल को बढ़ाएं। Overall in fact transportation sector को में इसका तो इस्तेमाल बहुत बड़े स्तर पर बढ़ाने का हमारा काम है। अब ये सब चीज़ बायोफ्यूल वगैरह हम ऐड करेंगे तो ओवरऑल ग्लोबल वार्मिंग और ये सब कार्बन एमिशन को कम कर पाएंगे। तो कल को अपने से आप पूछ लें कि new Delhi declaration climate commitments में क्या क्या बातें निकल के आई, तो ये सारी बातें कम से कम अपने को ध्यान रहे। बायोफ्यूल क्या होता है तो हमें मालूम है जो बायोमास से हम लोग निकाल रहे हैं, जैसे क्रॉप का स्टबल है, बायोफ्यूल्स भी एक video बनाया हो, आप सर्च करो बस यूट्यूब पे, आप खूब डिटेल में चीज़ें मिलेंगी। तो सॉलिड ग्रीन हाइड्रोजन पे मिल जाएगा, बहुत सारी चीज़ें ऐसे आपको videos मेरे ऑलरेडी, बस आपको टॉपिक डालना है और नाम डालना है, चमकेगा, ठीक है। सो वो ड्राइड प्लांट जो भी होता है ये, इसके बाद मैंने इसकी स्टेजेस तक बताई हुई उसमें कि फर्स्ट जनरेशन बायोफ्यूल क्या होता है, सेकंड जनरेशन क्या, थर्ड जनरेशन। तो हम फर्स्ट जनरेशन में नॉर्मली जो sugar beet, sugar cane wheat से बनाते हैं, उसके अंदर वुड, स्ट्रॉ, ग्रास उस पर आ जाते हैं। तीसरे में तो एल्गी वाली बात करने लगते हैं, और चौथे में तो हम काफ़ी इंजीनियर्ड एल्गी गैसिफिकेशन मेथड्स, तो इंजीनियरिंग के स्तर काफ़ी ज़्यादा एकदम एक्सट्रीम हो जाता है इसमें। इसके बाद में इंडिया रशिया से संबंधित एक नए ट्रेड रूट के बारे में हमेशा चर्चा बनी रहती है, चेन्नई से इधर व्लादिवोस्टोक के बीच में। तो थोड़ा सा जो है जो ईस्टर्न साइड पे बना हुआ है चेन्नई से लगा के व्लादिवोस्टोक, तो अपने को पता हो व्लादिवोस्टोक कहाँ है, कहाँ से कहाँ है, तो सेंट पीटर्सबर्ग रशिया में जाना पड़ेगा। ये यहाँ पे व्लादिवोस्टोक आपको जो है देखने को मिलेगा, ठीक है, याद रखना, भूलना नहीं, ये महत्वपूर्ण है। सो व्लादिवोस्टोक रशिया की कहानी है, कई बार नज़दीक आपको देश पूछ सकता है, तो नॉर्थ कोरिया नज़दीक है यहाँ से, ठीक है। तो ये बेसिक लर्निंग है। ये व्लादिवोस्टोक को हम रेलवे में भी पढ़ते हैं। व्लादिवोस्टोक से यहाँ पे आप जाओगे तो लेनिनग्राड जो है उन रीजन तक ट्रांस साइबेरियन रेलवे भी आपको देखने को मिलेगा। जी हाँ, तो उसका ये एक तरह से आप कह सकते हो कि एंड टर्मिनस भी है, ठीक है। सो होप कि आप इस चीज़ को याद रखेंगे, भूलना नहीं है। अब इसके बाद में आगे बढ़ेंगे हम लोग। आ, अच्छा, दूसरी बात ये याद रहे, सी रूट यहाँ से एक इधर है और एक यहाँ से आप इधर भी जाते हैं, जो एग्जिस्टिंग मुंबई से लगा के सेंट पीटर्सबर्ग तक। सो सेंट पीटर्सबर्ग और ये व्लादिवोस्टोक दोनों कनेक्शन हमारे जो हैं बने हुए हैं अब रशिया के साथ। तो आर्कटिक रीजन में कल को कुछ भी एक्सप्लोर होता है तो हम लोग कम से कम पहुँच जाएंगे वहाँ तक, इस तरह से, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे। आ, मोरक्को का जो अर्थक्वेक आया था, अब अर्थक्वेक तो आ गया लेकिन उसके आसपास की सारी चीज़ों के बारे में हमें पढ़नी पड़ेगी। जैसे उदाहरण के तौर पे जो एटलस माउंटेन है डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं, हाई एटलस, मेरीन एटलस, तो ये सब एटलस माउंटेन मोरक्को की कहानी है। जेबेल तोपकल पर्वत हाईएस्ट रीजन है वहाँ का, हाईएस्ट पर्वत अच्छे से याद रखना है अपने को, ठीक है। वहाँ पे बेरबर कम्युनिटीज़ आपको देखने को मिलती हैं, बेरबर कम्युनिटीज़ को याद रखना, B E R B E R, Berber communities, ठीक है। उसके बाद में कहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो ये एटलस माउंटेन इधर इधर आना पड़ेगा आपको, इन क्षेत्रों में यहाँ पर आना पड़ेगा। अब यहाँ पे कंट्री का नाम भी आप चाहें तो मोरक्को एटलीस्ट याद रख सकते हैं, अल्जीरिया याद रख सकते हैं, तुनिशिया याद रख सकते हैं, ठीक है। ये मोरक्को, अल्जीरिया, तुनिशिया, ये वाले रीजन में आप ठीक से इसको यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो एटलीस्ट जब भूकंप आ तो गया लेकिन उसके आसपास की सारी चीज़ें आपको क्लियर हो। अच्छा, दूसरी चीज़ मोरक्को में कसाब्लांका, रबात इसकी कैपिटल हो गई। मराकेश जो है यहाँ का नॉर्मली हम पढ़ते ही हैं कि मराकेश जो है रिलीजियस प्लेस हो जाएगा, ये तो सुना ही होगा आप लोगों ने, रिलीजियस प्लेस इसका, जी सर ओके। रबात इसकी मतलब कैपिटल सिटी हो गई। कसाब्लांका केमिकल इंडस्ट्री के लिए प्रसिद्ध हो गया। यहाँ पर आप आओगे तो इस जगह पे पोर्ट है एक, टेंजियर करके जगह है, टेंजियर, टेंजियर पोर्ट भी आप लोग याद रख सकते हो। और यहाँ स्ट्रेट आपको पता है गल्फ, कौन सी स्ट्रेट है, जिब्राल्टर, ठीक है। इसके बाद में किलेओ वॉल्केनो, सीधा सवाल, फैक्चुअल सवाल, नॉर्थ अमेरिका में जाओ, पैसिफिक ओशियन में जाओ, हवाइन आइलैंड आ रहा है यूएस का, वहाँ पर आपको ये किलाओ वॉल्केनो देखने को मिलेगा। शील्ड वॉल्केनो है ये, शील्ड मतलब जिसका लावा बहुत बहता है, बेसिक लावा जिसमें होता है, सिलिका जिसमें कम होता है। अब ज़्यादा बहने के कारण क्या होता है कि ये बड़े स्तर पर शील्ड जैसा धारण कर लेता है, इसका शंकु जो है। हॉटस्पॉट का एक एग्जाम्पल है, तो ये किलाओ वॉल्केनो हवाई का है, पैसिफिक ओशन में, यूएस में, ऐसे याद रखो, ठीक है। नयोमा एयरफील्ड याद रखना, मिनिस्टर ऑफ डिफेंस जो है उन्होंने अभी एक फाउंडेशन स्टोन से संबंधित न्यूज़ में था, लद्दाख के इस रीजन में, नयोमा विलेज से याद रखना, ये इंडिया की बात हो रही, कहीं और मत चले जाना, ठीक है। बेसिक लर्निंग। सैलम सागो क्या है, आधे समय समझ नहीं आएगा, इसको जीआई टैग मिला है भारत सरकार के द्वारा। दूसरी चीज़, ये साबूदाना सुना होगा आप लोगों ने, जी हाँ, तो सैलम सागो लोग एज मतलब लोकली इसको हम जबरसी भी कहते हैं, या तो साबूदाना आप कह सकते हो। तो मेनली जो है ये सैलम तमिलनाडु के क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है, जी हाँ। और बाकी तो जीआई टैग मिलना मतलब अपने आप में इसकी यूनिक क्वालिटीज़ को लेके रिकग्निशन मिलना, तमिलनाडु से याद रखना। और सैलम सागो क्या है वो भी दिमाग में रहे, ये भी आपका मेन उद्देश्य होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे हम लोग, botanical survey of India gets patent for bamboo based reusable straw.
सीधी सी बात है, काम की चीज़ थी भैया। अब हम बम्बू का भी हम यूज़ करने लगे, स्ट्रॉ वगैरह लोग प्लास्टिक की बना रहे थे, कागज़ की बना रहे थे, तुम बम्बू से बना लो और उसको रीयूज़ करो। जी हाँ, लेकिन ऐसा बैम्बू हर जगह नहीं मिलेगा, ऐसा बैम्बू अंडमान निकोबार में मिलेगा, वहाँ जाना पड़ेगा आपको। जी सर, तो वहाँ फिर क्या हुआ, बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने क्या करा, बढ़िया से रीयूजेबल जो स्ट्रॉ है वो बना लिया, ठीक है, तो अच्छी बात है। अब वहाँ गए तो अब, अब ये तो ऐसे हर कोई ले लेगा, तो इसके लिए फिर इन्होंने पेटेंट, पेटेंट ले लिया है सर इस चीज़ का। जी हाँ, कि भैया ये सब अब हमारा ही है ऐसा। अब ये जो बैम्बू की वैरायटी उसका नाम है। अब उसके बाद में अंडमान निकोबार में मिलेगा आपको, ये उसी क्षेत्र में देखने को मिल रहा है। अब ओनली याद रखना, ओनली इसमें सही हो जाएगा, नहीं तो किसी ने बोले ट्रिक बताई थी ओनली लिखा हो तो गलत कर देना, ऐसा नहीं है, ओनली ये बात सही है, इस चीज़ को ध्यान रखना। अंडमान निकोबार में आपको देखने को मिलेगा सीजोस्टैकियम अंडमानिकम, ठीक है। बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया का ईयर तो कम से कम पढ़ लेना फॉर स्टेट पीसीएस। जी हाँ, बड़ा रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है भारत का, किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है ये भी पता हो अपने को। फॉरेस्ट क्लाइमेट चेंज, जी सर, हेडक्वार्टर कोलकाता में ही है। तो एस इसकी जैसे एक सर्वे और है, कौन सा सर्वे है बताएंगे मुझे आप लोग, जूलॉजिकल सर्वे। चलो अब ईयर बता दो। अब रबर क्राइसिस अलग चल रहा है सर, रबर से संबंधित वो थोड़ा सा प्राइस वगैरह को, फेयर प्राइस को लेके काफ़ी ज़्यादा चर्चा रही। तो अब ये रबर के बारे में पता रहे अपने को कि रबर इज़ मेड फ्रॉम किससे, लेटेक्स ऑफ अ ट्री, पेड़ से ही अपने को इसका मिल रहा है ये, ठीक है। इसको हम हेविया ब्रासिलेनिस भी बोलते हैं। दूसरी चीज़ कहाँ है, तो ये इक्विटोरियल क्रॉप है, एवरग्रीन फॉरेस्ट की कंडीशन में आता है, पानी खूब चाहिए सर, ज़्यादा बारिश लगती है इसको। केरला राज्य आगे है, याद रखना, केरला राज्य आगे है। ब्रिटिशर्स ने पहला रबर प्लांटेशन स्टैब्लिश भी किया है, ये केरला की बात मैं अभी कर रहा था। Kerala, Tamil Nadu, Karnataka rubber producing states हो गए, ठीक है। ग्लोबल में जाओगे तो थाईलैंड, इंडोनेशिया, मलेशिया, वियतनाम आएगा। कंज्यूमर में चाइना, भारत, यूएसए आएगा। सारी काम की चीज़ें आपके लिए अवेलेबल, मत परेशान होना, आराम से इसको देखो और जीवन के आनंद लो। जी हाँ, आगे बढ़ेंगे। रबर बोर्ड के बारे में भी आप देख सकते हो कि रबर एक्ट कब आया हमारा, 1947 रबर रूल बनाया गया। रबर जो हेड ऑफिस ऑफ बोर्ड जो है कोट्टयम केरला में आना पड़ेगा। एक क्वेश्चन है, coffee board, rubber board, tea board, tobacco board से संबंधित ये क्वेश्चन करना है। पॉज करिए और मुझे कमेंट में आंसर दीजिए। जी हाँ, इसके बाद में यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम और नाबार्ड के द्वारा एक एमओयू साइन किया गया है। जी हाँ, एक डेटा ड्रिवन इनोवेशन, मतलब एक डेटा कलेक्शन की बातें हैं सर, सीधी सी बात है कि data in climate resilient agriculture, एक डिजिटल पब्लिक गुड कोलैबोरेटिव, एक तरह से हम कह सकते हैं कि डेटा को बेहतर रखने के लिए हमने और इकट्ठा करने के लिए, उसके बारे में रिसर्च करने के लिए प्रॉपर एक DICRA का निर्माण हुआ है, ठीक है, जिसमें हम क्या करेंगे कि ओवरऑल जो क्लाइमेट रिजाइलेंट एग्रीकल्चर जो है, मतलब कि ऐसा एग्रीकल्चर जो क्लाइमेट चेंज के चलते अपने आप को अडेप्ट कर पाए, उसमें क्या-क्या चीज़ें हम बेहतर कर सकते हैं, उससे संबंधित ये चर्चा है। इसमें याद रखना कि क्लाइमेट रिजाइलेंट एग्रीकल्चर का जो डेटा है या DICRA के बारे में जो बात कर रहा है वो किसके द्वारा बना है, तो UNDP याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। नाबार्ड भी याद रखना है, ठीक है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। अब डेटा से मतलब यहाँ पे सारी चीज़ें आती हैं कि किस तरह का जो है कोई एग्रीकल्चर का रीजन कहाँ पर कितना, अ, क्लाइमेट से कितना परिवर्तन हो रहा है, कितना जो है इसमें रिक्वायरमेंट है चीज़ों की, कितनी इसकी और सस्टेनेबिलिटी है, कितना और ज़्यादा जो है ये सह पाएगा। ओवरऑल हम लोग जो हैं, अ, मतलब ये वर्ल्ड के लेवल से तो ठीक है, पहले स्पेशली भारत के इस रीजन में किस तरह से एग्रीकल्चर को और हम बेहतर सस्टेनेबल बना सकते हैं, तो ये चीज़ मेंस में बहुत अच्छी काम आ सकती है कि आप टेक्नोलॉजी के यूज़ में इसका लिख सकते हो सर, मेरा मतलब ये है। इसके बाद में भैया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है उन्होंने जो बांदीपुर टाइगर रिजर्व में इलीगल कॉटेजेस बन रहे हैं उससे संबंधित एक मॉनिटरिंग कमेटी का गठन किया है कि देखो भाई क्या कॉटेज वॉटेज क्या बना रहे हैं लोग। सो बांदीपुर टाइगर रिजर्व कर्नाटक का अपने को पता है, ये नज़दीक में तमिलनाडु केरला आपको देखने को मिल जाएगा। वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट जहाँ पर आपस में मिलते हैं। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है ये, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है, ध्यान रखना है, ठीक है। Bandipur tiger reserve. Kabini river, एक मिनट यार, ऐसे ही अपन ने एक ऊपर भी तो पढ़ा था, कावेरी के दौरान पढ़ा था, हाँ तो कावेरी में याद रखना बिलीगिरी रंगस्वामी है ना। और अभी जो हम पढ़ रहे हैं, नहीं तो इकट्ठे हो जाओ, अभी हम जो पढ़ रहे हैं वो बांदीपुर पढ़ रहे हैं। ये BTR है और ये वाला जो था, ये वाला जो था ये BRT है, बिलीगिरी रंगस्वामी। जी हाँ, बनेरघट्टा की बात हो रही है और एक ये बांदीपुर के बारे में अपन बात कर रहे हैं, मतलब वो थोड़ा सा और ऊपर की बात हो रही है। चलिए तो ये ध्यान रखें इसको। तो बांदीपुर के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, थोड़ा इधर की बात कर रहा हूँ, पहले मैंने थोड़ा यहाँ बात करी थी कावेरी नदी की जो कहानी थी ना वो। खैर आगे बढ़ते हैं अब हम लोग।
तो ये बांदीपुर के बारे में थोड़ा सा आप लोग याद रखना। और नागरहोल भी बड़ा नज़दीक में है, और ये बा-, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। इसके ऊपर जो बनेरघट्टा था वो नीलगिरी में नहीं आता है ना, मतलब जो इसके पहले मैंने बनेर, बनेरघट्टा पढ़ाया था ना, वो नीलगिरी में नहीं आता। अब वो ये कह रहे हैं कि सिर्रस क्लाउड के बढ़ने से, सिर्रस मतलब ये वाले क्लाउड के बढ़ने से, अ, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। अब ये क्यों बढ़ रहे हैं, तो जो बारिश हो रही है आसपास, असल में क्या होता है देखो, जैसे कोई क्लाउड जो है उठा, क्लाउड का फॉर्मेशन हुआ, बरस गया वो, लेकिन जो रिमेनिंग क्लाउड्स रहते हैं वो सिर्रस क्लाउड होते हैं। ऐसे ये पहचान होती है कि कहीं बारिश हुई है, तो वो ये, अब ये क्लाउड सनलाइट को बड़े आराम से आने देते हैं। मेन जो बारिश वाले क्लाउड होते हैं उससे बा-, सनलाइट एकदम नीचे अंदर नहीं आ पाता, अंधेरा सा हो ही जाता है, देखा होगा हमने। तो एक ऐसी रिसर्च ही आई है कि जो ग्लोबल थंडरस्टॉर्म, विश्व में जो वर्षा का क्षेत्र बढ़ रहा है, वर्षा बढ़ रही है, बड़े स्तर पे जो वर्षा बढ़ रही है, वर्षा की जो एक्टिविटी बढ़ रही है, उसमें ये हुआ है कि सिर्रस क्लाउड के फॉर्मेशन भी उतने ही होंगे, क्योंकि उतने मेन ये जो क्लाउड है थंडरस्टॉर्म वाले क्लाउड्स, क्यूमुलोनिम्बस कपासी वर्षी जो होते हैं वो बढ़ रहे हैं। अब वो बढ़ेंगे तो सिर्रस क्लाउड भी बढ़ेंगे। अब सिर्रस क्लाउड बढ़ेंगे तो मतलब एक बात ये निश्चित है कि सनलाइट उतना ही ज़्यादा पहुंचेगा, तो ग्लोबल वार्मिंग। तो यहाँ से हमें ये लर्निंग लेनी है कि क्या सिर्रस क्लाउड ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रीब्यूट करते हैं? यस करते हैं, ध्यान रखना। पहले एग्जाम में हालांकि इस टाइप का क्वेश्चन आ चुका है। तो जो फेदरी क्लाउड्स होते हैं, सिर्रस का मतलब होता है पक्षाभ मेघ, हिंदी में कहते हैं पक्षाभ मेघ, ठीक है, ध्यान रखना। इसके बाद में गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को नया होम बनाया जा रहा है चीता के लिए। जी हाँ, तो ये पालपुर कूनो यहाँ पास में है, यहीं पर गांधी सागर को याद रख लेना। तो Gandhi Sagar wildlife sanctuary Madhya Pradesh, अब साथ में पड़ोस में राजस्थान भी मिल जाएगा। वाह, डेसिडियस फॉरेस्ट मिलते हैं सर, शुष्क वाले, ड्राई डेसिडियस, एवरग्रीन नहीं है क्षेत्र, बारिश नहीं है इतनी ज़्यादा, ठीक है। चंबल नदी नज़दीक मिलेगी आपको, गांधी सागर डैम मिलेगा, चंबल नदी देखने को मिलेगी आपको, अच्छे से याद रखना, गांधी सागर डैम मिलेगा। और साथ ही साथ में जो है, अ, अ, जिसको हम कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश और राजस्थान दो राज्यों से भी इसको ध्यान रखना थोड़ा सा, ठीक है। मेनली तो मध्य प्रदेश में, पड़ोसी जो है थोड़ा क्षेत्र उसका एडजॉइनिंग एरिया राजस्थान में भी आता है, तो ऐसे याद रख सकते हैं। ये यहाँ थे गांधी सागर, पालपुर कूनो, यहाँ से यहाँ दौड़ा लो गाइस। वर्ल्ड बैम्बू डे, अब ये वर्ल्ड बैम्बू डे तो चलो ठीक है मना लिया गया, अच्छी बात है, बट एक चीज़ आपको जो थोड़ी बहुत ध्यान रखनी है इसमें नॉर्मली, कि एक तो वर्ल्ड बैम्बू ऑर्गेनाइजेशन जो है ये कब सेटअप किया गया था, ये स्टेट पीसीएस का क्वेश्चन। जी हाँ, इंटरनेशनल बैम्बू कांग्रेस पढ़ सकते हो आप, जापान, वहाँ पर ये सेटअप किया गया था। और ओवरऑल ये हम क्यों बना रहे हैं या क्या है ये, किस तरह की बॉडी है, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि बैम्बू को एक तरह से इकोनॉमिकली मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर की तरफ ले सकते हो आप, कि मतलब इसको फॉरेस्ट के अलावा भी प्राइवेट के रूप में लगाते हैं, व्यापार करते हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं, क्योंकि बैम्बू प्रोडक्ट्स बनते हैं। तो ओवरऑल ये इकोनॉमी को भी बढ़ावा देता है, ठीक है। अलग-अलग इसके जो है कंस्ट्रक्शन मटेरियल, हैंडीक्राफ्ट, पेपर वगैरह ये सब बनते ही हैं, तो इसको अलग से भी किया जाता है। और इसको लेकर मैंने यहाँ पर स्पेशली चर्चा इसलिए भी की है कि भारत में भी नेशनल बैम्बू मिशन चल रहा है, साथ ही साथ अभी ट्री कैटेगरी से बैम्बू को हटा दिया गया था ताकि हम उसका जो है कोई भी उसका कल्टीवेशन कर सकता है, बिजनेस कर सकता है, मतलब प्रॉपर उसमें कोई ऐसे परमिशन वगैरह की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस चीज़ के लिए ताकि थोड़े इकोनॉमिक एस्पेक्ट जो है इसका बढ़ जाए, तो ये चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखें कि ये ट्री कैटेगरी में नहीं आता है, ये ध्यान रहे थोड़ा सा। हुंगा टोंगा इरप्शन जो है, हुंगा टोंगा इरप्शन, हुंगा टोंगा ज्वालामुखी पूछा जा सकता है आपसे कि हुंगा टोंगा ज्वालामुखी कहाँ है, तो उसके लिए आपको आना पड़ेगा ऑस्ट्रेलिया के इधर, मतलब ईस्ट की तरफ, मतलब पैसिफिक ओशियन में, जी सर, न्यूजीलैंड के नॉर्थ में, ओके, या यहाँ बात हो रही है तो मतलब रिंग ऑफ फायर का पार्ट में आना पड़ेगा। ये ज्वालामुखी का निकला हुआ क्षेत्र है, मतलब एक्टिव वॉल्केनिज्म है, लास्ट ईयर भी न्यूज़ में था, इस बार भी न्यूज़ में, तो होंगा टोंगा कम से कम आप लोग याद रख लीजिएगा, ठीक है। बाकी ये September का पहला दूसरा वीक था, तीसरा चौथे का एक video और आ जाएगा अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आप लोगों के लिए। और सुदर्शन सैटरडे वाला जो टेस्ट है वो भी उसकी भी अपडेट्स मैं आपको दे दूंगा। और ये ऑफ़र जो है इसका आप बेनिफिट लीजिए जो लर्नर सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं, क्योंकि पचास परसेंट तो मिल ही रहा है ऑफ, साथ में ऑफ के साथ आप एक्स्ट्रा मंथ भी और पढ़ सकते हैं। अठारह महीने के साथ चार महीने फ्री, चौबीस महीने के साथ छः महीने फ्री, एक साल तक का Extension ले सकते हैं आप। कोड मेरा सबको पता है S G Y T one zero. और जो नए बैच प्रारंभ हो रहे हैं वो उनतीस तारीख यानी कल से ही हो रहे हैं। चौबीस महीने का भी और कोई भी आप लोग जो है सब्सक्रिप्शन लोगे इसमें आपको एडिशनल बेनिफिट मिल ही रहा है, ठीक है। कोड मेरा क्या है भाई, S G Y T one zero, इसका आप इस्तेमाल करें। अब आप देखेंगे कि इस video में मैंने टाइम ड्यूरेशन भी कम रखा है और लगभग लगभग दस से पंद्रह दिन का Current Affairs हम environment का जो काम का है वो कवर करने जा रहे हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि सब लोग इस पूरे video को देखो। PDF आपको जो Unacademy के जब मेरी प्रोफाइल पे आप जाओगे तो कम्युनिटी सेक्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर देना, वहाँ मैंने प्रोवाइड की हुई है। और आप PDF से फिर भले ही रिवीजन कर लेना, लेकिन क्लास को तुरंत सुन लो। आप खाना खा रहे हो, कुछ ऐसा काम कर रहे हो तो, तो भी आप सुन लोगे। तो इस तरह से उसको मैंने बनाया है, इतना शॉर्ट में रखी हैं चीज़ें कि आपको लंबे समय तक ये हमेशा काम आएंगी, ठीक है। तो थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रहे। और कुछ जैसे फंगस का आज का टॉपिक बड़ा काम का था, इसके बारे में लीफ ब्लाइट कई बार नहीं समझ आता हमें, चिताला फिश के बारे में आप याद रखो, कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, अर्घ के बारे में पता हो, ठीक है, उमयम लेक के बारे में अपने को पता हो, atlantification की कहानी मैंने आपको बताई दी कि आप एटलीस्ट सर्च करके पढ़ लीजिएगा, बायोफ्यूल्स की जनरेशन्स अपने को पता हो, एटलस माउंटेन का रीजन वगैरह क्षेत्र जो है वो उसका आइडिया हो, ठीक है। उसके साथ साथ जो है सेलम सागो क्या होता है, तो साबूदाना भी होता है भैया, तो वो भी याद रखना। हमने अंडमान निकोबार के क्षेत्र में यदि हम लोग ऑब्जर्व करें तो हमने क्या हुआ है यहाँ पर, तो अंडमान निकोबार के रीजन में हम लोगों ने एक बैम्बू वाली जो है उसका एक पेटेंट ले लिया है ताकि हम उसका यूज़ कर पाएँ बेहतर रूप से। तो इस तरह से जो है आप लोग थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, रिवाइज़ कर लेना, ठीक है। बाकी ऑफ़र से रिलेटेड सारी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, वहाँ से जो है आप डायरेक्ट पहुँच सकते हैं। बाकी मेरी स्पेशल क्लास शाम को सात बजे भी चल रही है, तो उसको भी आप देख लीजिएगा। बाकी जो जैसे ग्रीन हाइड्रोजन हुआ, ठीक है, बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स मैंने पढ़ाए हैं, जस्ट आपको सर्च करना है यूट्यूब पे, चीज़ें आपको बिल्कुल वहीं से मिल जाएंगी। चलिए, तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए, और आप शेयर भी कर सकते हैं इसे। धन्यवाद।